तो आज में लेके आई हूँ चकली की बहुत सिंपल और इजी रेसिपी तो इसके लिए हम ले रहे हैं सबसे पहले आटा और आटे को सबसे पहले हमें क्या करना रहेगा भाब देनी रहेगी तो इस तरीके से आप कोटली बना लीजे और कुकर में इसके हम लेंगे एक सीटी इस तरीके से बरतर हम रख देंगे और इसके हमें लेना है एक सीटी तो इसके लिए हमें लगेंगे यह सारी चीजे तो यहां पर मेरे कुकर की एक सीटी हो गई है और सबसे पहले मैं क्या कर रही हूं लेसन मिर्च और अद्रक यह सारी चीजों को अच्छी तरीके से मैं क् या पर आप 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 इसमें जासी तरीके से सुखा दनिया यह सारे पीसिक मसाले इसे हम ड् doctors ऑर इसके बाद minutes आपां में खुल काशण को करने मिल ह shack our ař decision खे their eruाई ॐ और इसके सुखा बहुज राइप सी नमट इसमें डालेंगे पानी और इसको 1 अच्छा सा डू हमें करना है देखे हमारा आटा बिलकुल हो गया है और इसमें हम थोड़ा सा तील लगा के आप रक्तिछे और इसे एक बार फिर से हम दुबारा से अच्छी तरीके से माझ लेते हैं बस थोड़ी सी देर हो गई है और बस यह जो है ना हमारी चकली मशीन इसमें हम इसे डाल देंगे और हमारी चकली पटापट से बनाएंगे तो इस तरीके से आप चकली बनाते जाए और इसे आप एक साँ चाहें तो लंबा लंबा भी बना के रख लीजे और फिर इसे हम थोड़ी सी देर तीन से चार मिट रखेंगे और उसके बाद फिर इसे हम तलेंगे तो यहां पर मैंने कड़ाई भी पहले गरम करने के लिए अची तरीके से हमारी चकली यों को तल लेंगे और बस हमारी जो चकली है तो इस देवाली आफटा फचसे यह वाली रेशिपी को ट्राइग की जेए और बहुत टीस्टी और एजी चकली की रेशिपी बनाईए बस चकली हो गई है रैडि और इसे आप अराभ से एंजोई क प्रियर